भारत में इस साल 5 अक्टूबर से ICC cricket world cup 2023 शुरू होने जा रहा है, जिसके लिए सिलेक्शन कमेटी ने 15 सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। सेलेक्टर्स ने अचानक उन 15 खिलाड़ियों की किस्मत खोल दी है, जो वर्ल्ड कप 2023 में अपना जलवा दुनिया को दिखाएँगे। सेलेक्टर्स ने वर्ल्ड कप 2023 के लिए एक संतुलित टीम का चयन किया है। बता दें कि 2023 वर्ल्ड कप 5 अक्टूबर 2023 से 19 नवंबर 2023 तक भारत की मेजबानी में खेला जाएगा। टूर्नामेंट में 10 टीमें भाग लेंगी। कुल 48 मैच खेले जाएँगे। वर्ल्ड कप 2023 की शुरुआत अहमदाबाद में होगी। वर्ल्ड कप 2023 के मैच भारत के 10 शहरों के 10 मैदानों पर खेले जाएँगे। इन शहरों में अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, नई दिल्ली, धर्मशाला, हैदराबाद, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पुणे शामिल हैं। दरअसल नीदरलैंड्स की टीम ने भारत की धरती पर होने वाले वर्ल्ड कप 2023 के लिए अपनी 15 सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। रिलोफ वान डर मर्व और कोलिन एकमैन की अनुभवी जोड़ी को वनडे वर्ल्ड कप के लिए नीदरलैंड की 15 सदस्यीय टीम में शामिल किया गया है। ये दोनों खिलाड़ी क्वालिफायर्स में टीम का हिस्सा नहीं थे, जिसमें नीदरलैंड ने दूसरे स्थान पर रहकर वर्ल्ड कप में अपनी जगह सुरक्षित की थी। स्कॉट एडवर्ड्स को टीम का कप्तान बनाए रखा गया है। वान डर मर्व और एकमैन दोनों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलने का काफ़ी अनुभव है और उनकी मौजूदगी से नीदरलैंड्स की टीम को मजबूती मिलेगी। रेयान कुक टीम के मुख्य कोच होंगे। नीदरलैंड्स की टीम 30 सितंबर को ऑस्ट्रेलिया और 3 अक्टूबर को भारत के खिलाफ अभ्यास मैच खेलेगी। इसके तीन दिन बाद वह हैदराबाद में पाकिस्तान के खिलाफ वनडे वर्ल्ड कप में अपने अभियान की शुरुआत करेगी। नीदरलैंड्स की टीम पांचवीं बार वर्ल्ड कप में भाग ले रही है।